फारत मता की जैए फारत मता की जैए साथ्यों आपका यह होसला आपका शाहुरिय और माभारती के मान सम्मान की रक्षा के लिए आपका समर्पन और तुल्निया है आपकी जीवर्ता भी दुनिया में किसी से भी कम नहीं है जिन कठीन परिस्थितियों में जिस उन्चाई पर आप माभारती की धाल बन करके उसकी रक्षा करते हैं उसकी सेवा करते हैं उसका मुखाबला पूरे बिश्व में कोई नहीं कर सकता है आपका साहस उस उन्चाई से भी उन्चा है जहां आप तैनाथ है आपका निश्चाई उस गाटी से भी सक्त है जिसको रोज आप उपने कदों से नापते हैं आपकी भुजाएं उन्चटानों जैसी मजबूत हैं जो आपके इर्दगिर्द खड़ी हैं आपकी इच्छाशक्ती आसपास के परवतों जितनी अटल हैं आज आपके बीच आखर मैं इसे महसूस कर रहां साक्षाथ अपनी आखों से इसे देख रहां साथियों जब देश की रख्षा आपके हाथों में हैं आपके मजबूत इरादों में हैं तो एक अटूत विश्वास है जर मुझे नहीं पूरे देश को अटूत विश्वास है और देश निश्चिंद भी है आप जब सरहत पर टटे हैं तो यही बात विश्वासी को देश के लिए दिन रात काम करने के लिए प्रेरित करती है आत्मंदिर भर भारत का संकल्प आप लोगों के कारण आपके त्याग बलिदान पुरसाद के कारण और मजबूद होता है और अभी जो आपने और आपके सांथियों ने बीरता दिखाई है उसने पूरी दुनिया में ये संदेश दिया है कि भारत की ताकत क्या है और मैं मेरे सामने महिला फोजियों को भी देख रहा हूँ युद्ध के मैदान में सीमा पर ये दर्ज़ अपने आपको प्रेणा देता है साथियों राष्ट कवी रामधारी सी दिनकर्जी ने लिखा था जिनके सिहनाद से सहमी धर्ती रही अभी तक डोल कलम आज उनकी जै बोल कलम आज उनकी जै बोल तो मैं आज अपनी वानी से आपकी जै बोलता हूं आपका अभिननन करता हूं मैं गलवान गहाटी में शहीद हुए अपने वीर जवानों को भी पुनह स्रद्धाजली अर्पित करता हूं इनमें पूरत से पस्चिम से उत्तर से तक्षिन से देश के हर कोने के बीर अपना शौर्य दिखाते थे उनके पराकरम उनके सिहनात से धरती अब भी उनका जैकारा कर रही है आज हर देशवाजी का सीर आपके सामने अपने देश के भी सेनिकों के सामने आदर पुर्वक नतमस्तक होकर के नमन भरता है आज हर भारतिय की छाती आपकी बीरता और पराकरम से फुली हुई है साथियों सिंदू के आशिरवाज से ये धरती फुन्य हुई है बीर सपुतों के शौरी और पराकरम की गाताओं को ये धरती अपने आप में समेटे हुई है लेख लद्दाव से लेकर करगील और सियाचिन तक रेजांगला की परफिली चोटियां से लेकर गलवान गाटी के ठंडे पानी की धारा तक हर जोटी हर पहाड हर जर्रा जर्रा हर कंगड पत्थर भारतिय सैजिकों के पराकरम की गवाही देते हैं फोटिन कोर की जावाजी के किस्से तो हर तरफ है दुनिया ने आपका अदम में साहत देखा है जाना है आपकी शौर्य गाथा हैं गर्ण गर्ण में गुंज रही है और भारत माता के दुश्मनों ने आपकी फायर आपकी फायर वोई देखी हैं और आपकी फ्यूरी भी साथियों लद्दा का तो ये पूरा हिस्सा ये भारत का मस्तक है 130 करोर भारतियों के मान सम्मान का प्रतीख है ये भूमी भारत के लिए सर्वस्वत्याग करने के लिए हमेशां तयार रहने वाले राष्ट भक्तों की धर्ती है इस धर्ती ने कुशत पकुला रिंपोंचे जैसे महान राष्ट भक्त देश को दिये है ये रिंपोंचे जी ही उनी के पैरंट जिनोंने दुश्बन के नापाग इरादों में स्थानिया लोगों को लामबंद किया रिंपोंचे के गुवाई में यहां अलगाव पंदा करने की हर साजीस को लद्दाक के राष्ट भक्त जन्ता ने नाकाम किया ये विनी के प्रेरक प्रयासों का परणाम था कि देश को भारतिय सेना को लद्दाक स्काउट नाम से इन्फंट्री रेजिमेंट बनाने का प्रेरणा मिली आज लद्दाक के लोग हर्सदर पर चाहे वो सेना हो या सामान्य नागरिक के कर्तक रहो राष्ट को ससक्त करने के लिए अद्भूत योगदान दे रहे साथियों हमार यहां तहां जाता है खडगेन आक्रम्य बंजी तह खडगेन आक्रम्य बुन्जी तह बीर भोग्या वसुंदरा यानी बीर अपने सस्त्र की ताकत से ही धर्ती की मात्रु भूमी की रक्षा करते है यह धर्ती बीर भूग्या है वीरों के लिए है इसकी रक्षा सुरक्षा को हमारा समर्थ और सामर्थ हमारा संकल्प हिमाले जितना ही उंचा है यह सामर्थ और यह संकल्प में इस समय आपकी आँखों में मैं देख सकता हूँ आपके चहरों पर यह साब साब नजर आता है आप उसी धर्ती के बीर है जिसने हजारों वर्सों से अनेकों आकरांताओं के हमलों को अत्याचारों का मुह तोड़ जमाब दिया है हम और यह हमारी पहचान है हम वो लोग है जो बांसूरी धारी कृष्ण की पूजा करते हैं तो हम वही लोग हैं जो सुदर्सन चक्रधारी कृष्ण को व्यादर्शमान करके चलते हैं इसी प्रेंड़ा से हर आकर्मन के बाद भारत और ससक्तव करूब रहा है साथियों रास्त की दुनिया की मानवता की प्रगति के लिए शांती और मित्रता हर कोई स्विकार करता है हर कोई मानता है बहुत जरूरी है लेकिन हम ये भी जानते हैं कि शांती निर्वल कभी नहीं ला सकता कमजोर शांती की पहल नहीं कर सकता वीरता ही शांती की पूर्वशर्ट होती है भारत आज जल थल नग और अंत्रीक्स तक अगर अपनी ताकक बढ़ा रहा है तो उसके पीछे का लक्ष्य मानव कल्याण ही है भारत आज आदुनिक अस्त्रसस्त्र का निर्वार कर रहा है दुनिया के आदुनिक से आदुनिक तक्नीक भारत की सेना के लिए ला रहे हैं तो उसके पीछे की भावना भी यही है भारत अगर आदुनिक इंफास्त्र का निर्वार तेजी से कर रहा है तो उसके पीछे का संदेज भी यही है विश्व युद्व को अगर हम याद करें विश्व उद्व हो या पिर शांती की बात जब भी ज़रुत पड़ी है विश्व ने हमारे वीनों का प्राक्रम भी देखा है और विश्व सांती के उनके प्रयासों को मैसूस भी किया है हमने हमेशा मानवता की इंसानियोत की हुमेनिटी की रक्षा और सुरक्षा के लिए काम किया है जीवन खपाया है आप सभी भारत के इसी लक्ष को भारत की इसी परंपरा को भारत की मही महान संस्कृति को स्थापिट करने वाले अगवा लीडर हो साथियों महान संत तिर्वल्लुवर्जी ने सैंक्लो वर्ष पुर्व कहा था मारा मानं मांडः बड़ी चेलव तेकुम येना नानगे येमं पड़ाई कह यानी सौर्य सम्मान मर्यादा पुर्ण ब्यहवार की परंपरा और विश्वसनियता ये चार गों किसी भी देश की सेना का प्रतिम्ब होते हैं बारत की सेना ये हमेशा से इसी मार्ग पर चली है साथियों पिस्ताव येपटि कपडुमा वीडियोस चूडालांटे सब्सक्राइब जेसकोंडी